नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज निकालने का बहुत ही आसान तरीका सीखेंगे। आपको एक सवाल के माध्यम से हम बताएंगे जिससे आप लोगों को काफ़ी आसानी से समझ में आ जाए और आप लोग जान सकें कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में क्या अंतर होता है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, क्वेश्चन दिया गया है, पाँच हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। सबसे पहले हम साधारण ब्याज जान लेते हैं। साधारण ब्याज डायरेक्ट ब्याज होता है, तो उसके लिए एक सूत्र होता है, आप लोग समझ लें फार्मूला क्या होता है। साधारण ब्याज बराबर ब्याज बराबर मूलधन गुणे समय गुणे दर और बटे में सौ। ये हमारा साधारण ब्याज का सूत्र होता है। मूलधन क्या होता है, जो शुरुआत में रुपए लिखे रहते हैं वो मूलधन होता है। समय जो वर्ष में दिया रहता है वो समय होता है, और दर जिसके साथ प्रतिशत का चिन्ह लगा रहता है वो दर होती है। ठीक, तो इस हिसाब से हम इसको हल करते हैं। तो मूलधन हो गया पाँच हज़ार रुपये, समय हो गया दो वर्ष और दर दी गई है पाँच, अब बटे में हम कर देंगे सौ। इसको हल कर लेते हैं, नीचे से दो जीरो कैंसिल कर देते हैं, ऊपर से दो जीरो कैंसिल कर देते हैं। यहाँ पर हो जाएगा पाँच का गुणा दो से पाँच दूनी दस और पचास यहाँ पर आ जाएगा पचास गुणे दस। ठीक, तो पचास गुणे दस जब हम हल करेंगे तो आ जाएगा पाँच सौ। क्या आ जाएगा, पाँच सौ। इसका मतलब जो हमारा साधारण ब्याज हुआ वो हो जाएगा पाँच सौ रुपये, है ना। यह हो गया हमारा दो साल का साधारण ब्याज। अब हम चक्रवृद्धि ब्याज बता दें क्या होता है। अगर कोई ब्याज साधारण ब्याज एक साल का हो जाए और उसको फिर से हम ब्याज उसमें लगाएं तो उस बार हम पाँच हज़ार रुपये का ब्याज नहीं लगाएंगे, ब्याज को जोड़ करके फिर से हम ब्याज लगाएंगे। जैसे हम उदाहरण के हिसाब से आपको बता रहे हैं, जैसे एक वर्ष का पाँच हज़ार का ब्याज हो गया, मान लीजिए कि हो गया कितना, ढाई सौ रुपये। ठीक, एक वर्ष का पाँच हज़ार का ब्याज हो गया ढाई सौ रुपये, तो दूसरे वर्ष आपको पाँच हज़ार में ब्याज में नहीं देना है, आपको इसमें जोड़ के जो है ब्याज देना है। इसका मतलब हमारा जो अगले साल का ब्याज होगा वो बावन सौ का ब्याज होगा। तो इसको कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। अगर हम ब्याज में फिर ब्याज लेने लगे तो वो चक्रवृद्धि ब्याज हो जाता है। उसको निकालने का डायरेक्ट सूत्र मैं आपको बता देता हूँ, होता है ए बराबर पी वन प्लस दर बटे सौ और घात में वर्ष, ठीक। ये पी क्या होता है, पी को कहते हैं मूलधन, ठीक। तो ए होता है अमाउंट, इसको कहते हैं मिश्रधन, ठीक, अमाउंट को कहते हैं मिश्रधन। तो पहले आप इसको थोड़ा सा हल करें, फिर उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि चक्रवृद्धि ब्याज कैसे निकाला जाता है। तो पी हो गया हमारा मूलधन, तो यहाँ पर मैं पी बराबर लिख देता हूँ मूलधन। मैंने इसको शॉर्टकट करने के लिए आपको पी लिख दिया है, नहीं तो बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है ना। तो पी का मान क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार, और दर दी गई है हमें कितनी, पाँच बटे सौ, और समय दिया गया है हमें कितना, यहाँ पर दिया गया है दो वर्ष, ठीक। तो इसको हम थोड़ा सा हल करते हैं, पाँच हज़ार, और यहाँ पर हम इसको जब हल करेंगे तो एक प्लस पाँच बटे सौ को लिख सकते हैं एक सौ पाँच बटे सौ, आघात में चल रहा है दो। इसको फिर से हम हल करते हैं, पाँच हज़ार, इसको अगर हम वर्ग करेंगे, एक सौ पाँच का वर्ग करेंगे तो हो जाएगा एक सौ पाँच, एक सौ पाँच का वर्ग हो जाता है एक सौ दस पच्चीस। इसको आप गुणा करके देख सकते हैं, एक सौ पाँच गुणे एक सौ पाँच जब आप करेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा एक सौ दस पच्चीस, ठीक। ये हो गया हमारा एक सौ पाँच का। और सौ का वर्ग जब हम करेंगे तो हो जाएगा दो जीरो और बढ़ जाएंगे, दस हज़ार हो जाएगा, ठीक। ये हो गया, हमने इसको जो है हल कर दिया। अब नीचे से का जीरो काटना है, तीन जीरो काटना है, ऊपर से तीन जीरो काट देना है, ठीक। ये हमने काट दिया। अगर हम ऊपर से पाँच को काटें और नीचे से दस को काटें तो दो बार में कट जाता है। अब ऊपर क्या बचा हमारा, ऊपर हमारा बचा एक सौ दस पच्चीस, अब बटे में दो आ गया। अब इसको हल करेंगे तो इसको हल करने के लिए क्या होता है, हम भाग देंगे दो का, तो दो पंचे दस, यहाँ पर हो जाएगा दस, फिर दो पंचे दस, फिर उसके बाद दो एक कम दो और हो जाएगा दो दूने चार दशमलव पाँच। ये हो गया जो है इसका मिश्रधन ए, ठीक। अब हमारा जो चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का सूत्र होता है, chakravriddhi byaj बराबर जो होता है वो होता है ए माइनस पी। जो हमारा पी दिया गया था इसमें अगर हम पी को घटा दें तो हमारा चक्रवृद्धि ब्याज निकल के आ जाता है, ठीक। तो ए दिया गया है हमें पचपन सौ बारह दशमलव पाँच माइनस पी क्या दिया गया था पाँच हज़ार। अब जब हम इसको घटाएंगे पचपन सौ बारह में पाँच हज़ार को, तो इसको घटा के देख लीजिए क्या आता है, आ जाता है पाँच सौ बारह दशमलव पाँच। आप अलग करके इस प्रकार देख सकते हैं, पचपन सौ बारह दशमलव पाँच घटाना है हमको पाँच हज़ार। इसको जो है अगर दशमलव आगे नहीं है तो आप दशमलव लगा के जीरो लिख सकते हैं घटाने के लिए। तो पाँच दो एक पाँच जीरो, तो पाँच सौ बारह दशमलव पाँच आया। इसका मतलब हमारा चक्रवृद्धि जो हुआ, हमारे जो साधारण ब्याज से जो पाँच हज़ार था वो पाँच पाँच सौ रुपये था साधारण ब्याज, और चक्रवृद्धि ब्याज हमारा पाँच सौ बारह दशमलव पाँच आया। इसका मतलब हमारा बारह रुपया चक्रवृद्धि ब्याज ज़्यादा आया। तो आप लोग समझ गए होंगे चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है। साधारण ब्याज में अगर हम फिर से दूसरे वर्ष का ब्याज निकालते हैं तो हम ब्याज को जोड़ के ब्याज निकालते हैं, उसको कहते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक, अगर आपको वीडियो से जानकारी मिली है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.